गुरुवार को साल के आखिरी सूर्य ग्रहण पर पीएम मोदी का ट्वीट जितना वायरल रहा, उतना ही वायरल उनका चश्मा भी हो रहा है। दरअसल पीएम मोदी ने सूर्य ग्रहण को देखते हुए जो तस्वीरें शेयर की है, उन्हें लेकर अब सोशल मीडिया पर बवाल मच चुका है। लोगों ने पीएम के चश्मे की कीमत बताई है। हालांकि पीएम मोदी की इन तस्वीरों को देखकर कई लोगों ने उनकी तारीफ भी की है। ग्रहण देखते हुए पीएम ने जो तस्वीरें ट्विटर पर शेयर की, उस पर एक शख्स ने लिख दिया कि पीएम मोदी जी, आपकी इन तस्वीरों का मीम बनने जा रहा है। इसका जवाब देते हुए पीएम मोदी ने कहा, आपका स्वागत है, आनंद उठाइए। वहीं कई लोगों ने उनकी तारीफ करते हुए उन्हें कूल बताया। वहीं एक शख्स ने पीएम मोदी के चश्मे पर टिप्पणी करते हुए बताया कि चश्मा जर्मनी का है और उसकी कीमत 1.5 लाख बता दी। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूर्य ग्रहण देखने के बाद ट्वीट किया था, जिसमें लिखा था कि अन्य भारतीयों की तरह मैं भी solar eclipse 2019 के लिए उत्साहित था। हालांकि मैं सूरज नहीं देख पाया क्योंकि ये पूरी तरह से बादल छाए हुए हैं, लेकिन मैंने लाइव स्ट्रीम के जरिए कोझिकोडे में दिखाई दिए सूर्य ग्रहण का नज़ारा देखा। इसके साथ ही मैंने एक्सपर्ट्स से बात कर इसके बारे में बातचीत की। पीएम मोदी ने सूर्य ग्रहण देखने के दौरान जो चश्मा पहना हुआ है, उसको लेकर सोशल मीडिया पर कई तरह की बातें बनाई जा रही है। कोई पीएम मोदी के इस चश्मे को लाखों रुपए का बता रहा है, तो कोई इन पर मीम्स बनाकर मजाक उड़ा रहा है। हालांकि इन सारी बातों का पीएम मोदी कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, लेकिन पीएम मोदी के चश्मे की कीमत लाखों रुपए बताई जा रही है और ये बात सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.